यह मैंने टू कलर की वूल लिया है और यह 3 mm का क्रोशिय होक है से मैं सही सोक्स बनाएंगे यह लगाएंगे एक डू तीन चार पांच चेन ताथ नू दस की गयारा चेन डालेंगे यह वाले को छोड़के सेकंड वाले में हाफ क्रोशिय हम लाएंगे यह दो तीन चार पांच चेन साथ यार और यह नू आपड़के कोश्या हमने बना लिए अब यह लास्ट वाले ने इसमें हम साथ तपर कोश्या बनाएंगे सेमन बनाएंगे एक दो कि तीन चार पांच छे कोई साथ एक में हमने साथ आप तपर कोश्या बना लिए यहां पर यह नू हमने हाप कोश्या बनाएंगे सेम ऐसे ही यहां तक हम बनाएंगे नू बनाएंगे आपर कोश्या ड्याक बनाएंगे तपर की तीन चार पनाएंग चीत तीन तीन चार उट्णह ओड्छी जुट्ट इस जुट्ट लास्ट उट्ट और ये नो, नो हाफ दोब दो ग्रोशिया, अभी याँ पर हम सैमन बनाएंगे, एक, दो, तेन, चार, पांच, छेन, और साथ, साथ हाफ दो ग्रोशिया बना लिए, अभी याँ इसे स्लिप स्टिच से जॉाइंट करेंगे, यह हमारे पास यहाँ पर नो, और नो, अठारा, और साथ, साथ, और साथ, चोटा, बतिस हाफ दोबल ग्रोशिया हो गए, अब एक, दो चेन डालेंगे, और यहाँ पर दोबल ग्रोशिया बनाएंगे, तिन डालेंगे, तिन डाल ग्रोशिया, चाथ, पांट, चीन, ताल, आथ, 9 में 9 प्रोश ऑनाे दो साथ है और 10 प्रूश ऑनाए आं एए इसमें 12 प्रूल 18 पूरायखे मैं कैंच कि यह समय हु ए सा इस घा करें यह कि हमने यहां पर दो दूबल क्रोश्या बनाए अब यहां पर नो सिंगल एक एक डबल क्रोश्या और यह साथ में दो दूबल क्रोश्या बनाके यहां तक कंप्लीट करें यहां पर 46 डबल क्रोश्या होगे यहां पर बाइंट करेंगे फिर एक दो चेंड डालेंगे इसी के अंदर यहां पर डबल क्रोश्या बनाएंगे इसको एक ही काउंट करेंगे ऐसी हम समय केक डबल क्रोश्या बनाते जाएंगे कि ऐसे नत्वे से यहां तक कंप्लीट कि देखिए यह उपर से यह राउंड कंप्लीट हो गया अब इसे स्लिप स्टिस से जॉइंट करेंगे यह यहां पर इसे में डबल क्रोश्य बनाएंगे कि यह भी रो सेकंड रो इसकी उपर से यहां से सेकंड रो ऐसे ही डबल क्रोश्य बना लेंगे यह मैंने उपर टू रो डाल लिया है यहां आपने थर्टिन चोड़के यह मार कर लगा दिया है यहां बीस यह तेरा बीस और यहां पर तेरा तेरा और यहां बीस अब हम यहां पर एक तू चेंड डालेंगे और इसमें से के अंदर डबल क्रोश्य बनाएंगे तेरा के उपर तेरा डबल क्रोश्य बना लेंगे तेरा डबल क्रोश्य और अब हम यहां पर डिक्रीज करेंगे यहां पर हम डिक्रीज करेंगे एक एकम करते जाएंगे यह दो में से निकाल लेंगे फिर दो में से निकाल लेंगे फिर तीनों का एक अठा एक कर देंगे यहां पर तीनों का एक यहां से फिर एक यहां से दो दो में से दो का एक करते जाएंगे यहां पर दो रहेंगे दो को भी ऐसे ही दो का एक करेंगे यहां पर 20 डबल क्रोश्या थे तो यह दस होगे अब यह जो 13 डबल क्रोश्या हैं इनके उपर एक एक बार 13 के उपर 13 डबल क्रोश्या बुनते जाएंगे यहां पर मारकर लगा देंगे इसे यहां तक कंपलीट करेंगे यह थर्ड रो भी कंपलीट हो गई अब इसे यहां पर स्लिप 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 से जॉइंट करेंगे फिर यहां दो चेंड डालेंगे और नेक्स्ट में डबल क्रोश्या बनाएंगे 13 के उपर 13 डबल क्रोश्या बनाते जाएंगे इसे यहां तक कंपलीट कर लेंगे 13 के उपर 13 डबल क्रोश्या बना लिए और फिर यहां पर कम करते जाएंगे एक और ये दो दो को कम किया ये तीन को एक कर दिया ए और दरोड में यहां पर 6 हो गए एक दो तीन चार पांच यहां बीसते 10 हो गए तो यहां पर 5 हो गए यहां पर यह तंक म 21 क्रोशिय बना लेंगे यहां हमने 23 पर यहां पर किकरेंगे अब यहां पर, महरे पास, यहां पर छे थे और यहां पर तीन ओगे, अब यहां पर फिर थर्टिन डबल गुरोश्य बना लेंगे, पांच रो कंप्लीट कर दी हैं, अब यहां पर हमारे पास 28, टोटल 28 डबल क्रोशिया बचे हैं, तो हम इसे एक दो चेन डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे, 28 के उपर 28 डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, यह 28 डबल क्रोशिया बनाते हुए, इसे यहां तक कम्पलीट कर लेंगे, यहां पर रेड गल लगाएंगे एक दो चेन डालेंगे डबल क्रोशिय बनाते जाएंगे ऐसे ही 28 के ओपर 28 बनाते हुए इसे कंप्रीट कर लेंगे यह मैंने 28 के ओपर 28 डबल क्रोशिय बना लिए हैं अब इसे टर्न करेंगे एक चेन डालेंगे और इसके ओपर यहाँ पर डबल क्रोशिय बनाएंगे एक, दो, तीन डबल क्रोशिया, एक, दो स्किप करेंगे, और यहाँ पर, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन, फिर इसे ये नेक्स्ट वाले में, तीन क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, तो और एक तीन फिर एक दो स्किप करके यहां सिंगल क्रोशिया एक चेन फिर यह नेक्स्ट वाले में तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे तो और एक तीन फिर एक दो स्किप करके यहां पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे एक चेन तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे एक दो और यह तीन ऐसे ही बनाते हो इसे यहां तक कम्प्लीट कर लेंगे हम इसे यहां पर slip stitch से joint करेंगे, अब इसे turn करेंगे, यहां एक chain डालेंगे, यह जो तीन double crochet बनाए थे, तो second वाले में, second वाले में, single crochet करेंगे, फिर एक chain, फिर यह जो हमने single crochet बनाया था, इसके space में, तीन double crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, यहां पर second वाले double crochet में, जो तीन double crochet बनाए थे, एक single crochet करेंगे, फिर एक chain, फिर यह जो space है, single crochet के साथ space है, इसने, यहां तीन double crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, ऐसे ही बनाते हुए, यह row complete करेंगे, अब इसे, यहां slip stitch से joint करेंगे, फिर एक chain डालेंगे, फिर इसे turn करेंगे, थर्ड वाले, तीन double crochet बनाए थे, तो यह थर्ड वाले में, single crochet, एक chain, फिर यह जो single crochet का space है, उसमें, तीन double crochet बनाएंगे, दो, और एक, तीन, फिर यहां पर, एक, दो, तीन double crochet है, तो बीच वाले में, यहां single crochet, एक chain, फिर यह जो single crochet का space है, इसमें, तीन double crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, फूर्थ रो बना रहे हैं, यह चुत्ती रो है, इसके बाद हम तीन रो और डाल रहेंगे, इसे complete कर लेंगे, देखिए, यह हमने 7 रो complete कर लिए हैं, यह बनाए है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छें, साथ, अब इसको ऐसे fold करेंगे, शूज कंप्लीट हो गया, बहुत ही संदर है, चलिए, देखिए, और आप भी बनाएंगे, थैंक्स पूर वाचिंग, बाई बाई, हैव नाइस दे,